basic concept पे बहले मैं बात करता हूँ कि percentage होता गया है तो आपने इसका नाम सुना होगा percentage हिंदी में कहते हैं इसको प्रतीशत ठीक हिंदी में क्या कहते हैं प्रतीशत आप कोई भी exam की तयारी कर रहे हो bank की तयारी कर रहे हो railway की कर रहे हो UPSC, SSC, कोई भी competitive मैंने लिखा भी है all one day exam 2022 कि कोई भी one day exam 2022 आप prepare कर रहे हो तो ये सब के लिए जरूरी है हर किसी के लिए ठीक है percentage यानि की प्रतीशत प्रतीशत शत आपने सुना होगा शत मतलब 100 और प्रती मतलब कोई चीज upon में है यानि की denominator में है percentage को हम लोग इस तरीके से denote करते है मतलब होता है कोई भी चीज upon 100 है percentage को denote कर रहे है उधारन के लिए मैंने लिखा 20% तो 20% का मतलब ये हुआ कि अगर कोई चीज 100 है कोई चीज अगर 100 है तो उसमें उसका जगा है वो 20 है से समझ लो तो 20% मतलब ये रहा सही है मैंने कहा उधारन के लिए ऐसे समझते है मैंने कहा मेरे 20% मार्क सायाज के वेपर में तो 20% का मतलब ये हुआ कि अगर 100 अंकों की परिच्छा थी तो मेरे 20 अंक आए percentage denote करता है कि percentage ही क्यों पढ़ते है देखिए जैसे आपने देखा सरकार बजट कल बजट निकला तो percentage जो होता है अपने आप में वो maximum तो कितना भी होता है लेकिन हम मानते हैं कि पूरी दुनिया हर चीज अपने आप में 100% है हमने ऐसा कहा कि सब कुछ 100% में समाज आता है तो 100% बोलना इजी है जैसे मैंने का मुझे 25,3,8,18 रुपे का प्रॉफिट हुआ ये बोल पाना मुश्किल है लेकिन मैं कहूंगा मुझे 70% का प्रॉफिट हुआ 80% का प्रॉफिट हुआ चीजे समझ में आती है तो percentage की खोज इसलिए की गई easy to understand है चीजों को समझाना असान होता है चीजों को समझना असान होता है मैंने कहा मेरे maths में 20% marks है तो 20% marks का मतलब ये हुआ कि paper अगर 100 number का है तो आपके 20 number है ये बात समझ आ लिए सर हाया ना बुलो thumbs up एक बार तो basic concept में मैंने आपसे क्या कहा कि basic concept ये बूलता है percentage का मतलब होता है कोई भी चीज upon 100 है ये बात समझ में आ गई कोई भी चीज upon 100 है अगर कहीं पर भी percentage का symbol दिखाई दे समझ लीजिए उसको upon 100 कर देना है एक basic चीज है डन जैसे भी सरकार ने बुला कि crypto currency पर 30% tax देना होगा सरकार ने बुला कि अगर आप crypto currency पर आपको 30% का tax देना है आप percentage जिसको पता ही नहीं है वो कहगा ये 30% क्या हुआ तो 30% समझना ऐसे आसान हुआ कि भाई साब अगर आपने 100 रुपे कमाए तो उस 100 में आपको 30 रुपे tax देना है ये मतलब हुआ 100 कमाए तो 30 tax अगर आपने 1000 कमाए तो 300 रुपे tax यानि इसका 30% यारे बच्चों समझ में आ रहा है आ रहा है तो बूलिये है ना कि भाई 30% tax अगर आपको देना है कि 100 रुपे अगर मैं कमा रहा हूँ तो 30 रुपे tax तो percentage काफी easy हो जाता है समझने के लिए बोलने के लिए किसी को समझाना है कि मेरी salary 30% बढ़ गई तो salary 30% बढ़ गई इसका मतलब यह है कि अगर उसकी salary 100 रुपे थी तो 30% 30 रुपे बढ़ गई 130 हो गई तो चीजे कितनी simple है चीजे कितनी simple है सब के लिए समझने के लिए percentage की theory कहां नहीं समझा गई आगे चलते है percentage को fraction में बदलना होता है अब सवाल आता है क्यूँ percentage को fraction में बदलना होता है ऐसा क्यूँ देखिए ऐसा इसलिए होता है मैंने कहा percentage तो percentage जो चीज होती है वो depend करती है डिपेंड करती है रेशियो पे ना कि वैल्यू पे किस पर डिपेंड करती है रेशियो अब ये रेशियो सब्द क्या है रेशियो का मतलब होता है अनू पात एक एक सब्दों को कनेट करतावा चलूँगा रेशियो का मतलब होता है अनू अनु मतलब होता है छोटा अनु बोलते न हमारे घर में अनु जे छोटा है छोटा पात जो बनाए है वो पाट से बनाए कि छोटा पाट छोटा भाग तो जो किसी भी संक्या का सबसे छोटा भाग होता है उसको रेशियो कहा जाता है कोई दो संक्या है उनका सबसे छोटा भा हुआ तो परसेंटेज को भी हम वन अपॉन टू को भी हम परसेंटेज से निकाल सकते हैं कि परसेंटेज वन अपॉन टू जो है वो फिफ्टी परसेंट है तो यह कनेक्शन बिल्ड करने के लिए हमें परसेंटेज को फ्रेक्शन में करना होता है कि फ्रेक्शन को को fraction में तबदील करना है तो कोई आप से पूछे कि percentage को fraction में क्यों convert करना है जवाब आएगा क्योंकि maths को ratio method से पढ़ना है maths अगर ratio method से पढ़ना है तो percentage को fraction में convert करना आना चाहिए वरना फिर आप ratio method से नहीं पढ़ सकते एक-एक theory को सुनना मैं question ही से पूछूँगा last में ठीक तो percentage को fraction में convert करना है क्यों क्योंकि ratio method से सवालों को solve करना है हम लोग ना ही कोई x मानेंगे ना ही कोई y मानेंगे हम ratio method का इस्तमाल करेंगे इसलिए समझना है अब जैसे मैंने का कोई भी चीज अपने आप में 100% होती है तो 100% का मतलब 100% का मतलब यह हुआ तो 100% का मतलब हुआ 1 मैंने कहा इसका double कर दो double तो double करेंगे तो 200% इसका भी double कर दो भाई तो यह हो गया 2 मैंने कहा 3 गुणा कर दो इसका तो 300% तो इसका भी 3 गुणा 3 तो यानि 100% जो है वो 1 है तो जितने भी 100 के multiple होंगे वो 1 के भी होंगे 100% 1 होता है तो जो भी multiple होगा वो 1 का होगा यह 1 आपसे कहा मैंने कहा 100% अगर 1 है सर ध्यान देना ठीक है तो मैंने क्या कहा 200% 2 हो जाएगा 300% 3 हो जाएगा मैंने कहा 500% बताईए कितना होगा तो आप कहोगे यह इसका 5 गुना है इसका 5 गुना 5 ठीक सब्सक्राइए थमसब एक बार ठीक है अगली बात अगर मैं करूँ आपसे अगली बात यह तो आपने पहली बात बोली दूसरी बात तो ऐसी करके हमें कुछ percentage के basic चीजों को समझ अगर उसके जितने multiple होते चले जाएंगे वो उस पे multiply कर देंगे उधारन के तौर पे मैंने कहा suppose कीजिए 25% तो 25% का मतलब हुआ 25% मतलब यह होता है आपने value निकाली आपने का 1 by 4 ठीक हाया ना बुलो सही है जल्दी से comment fast हरिए अप तिल्दी से बोलो फटाफट से ठीक है तो 25% 25% मतलब 1 by 4 अब मैंने यह कहा कि जितने इसके multiple होगे मैंने का 75% बताओ तो इसका 3 गुना है 3 by 4 यह चीजे समझने वाली है याद भी कर सकते हैं अच्छी बात हैं लेकिन समझेंगे तो जादा अच्छा होगा तो मैंने का इसका मैंने का 4 गुना तो बेकारे 5 गुना कर दो 125 परसेंट पांच गुना इस नमबर का ना 5 बाई 4 इस नमबर का 7 गुना कर दो 175 परसेंट 7 बाई 4 आ रहा है समझ में how many of you are getting the concept की percentage को fraction में क्यों convert करना है और अगर convert करना भी है तो एक का अगर आपको मालूम है और बाकी नमबर आपको दिखाई देने उसके multiple है तो you can also say कि मैं उसका वो कर दूँ जैसे मैंने आपसे कहा 37 1 by 2 परसेंट ये कितना होगा तो आपने का 75 परसेंट का मतलब ये हुआ ये नमबर इसका आधा है तो इसका भी आधा कर दो कि 3 by 4 इसका आधा value हो गई 3 by 8 कितना प्यारा मैं चड़े है अगर आप चीजों को समझोगे तो आप कहोगे कि यार ये चीज़ अच्छी है रटोगे तो हर चीज को फिर रटना पड़ेगा तो समझना है 37 75 का आधा है 3 by 4 और का आधा 3 by 8 मैं किया रहा इसका भी आधा कर दो 37.5 का भी आधा करेंगे 18 इसका आधा 3 by 4 इसका भी आधा करेंगे 3 by 16 ये समझने वाली चीज़े हैं क्या ये याद करने की चीज़े हैं ये समझने वाली चीज़े कि 75 पता था आधा किया आधा इसका भी आधा कर दिया 3 by इसका भी आधा कर दो 18.45 इसका भी आधा कर दो कमेंड फास्ट इसका भी आधा तो आधा करेंगे 9 3y आधा करना है 3 by 4 टूजा 8 तो आधा 9 3 by 8 इसका भी आधा 3 by 32 कितने लोगों को समझ में आ रहा है कि परसेंटेज को फ्रेक्शन में कनवर्ट करने की जो टेक्निक में आपको सिखा रहा हूँ तो अब आप एक्जाम में अगर इस नंबर को देखते हैं तो आप चौंकिएगा मत 72 75 by 8 यही आंसर आएगा अगर सपोस कीजिए आपने एक्जाम में इस नंबर को देखा नया नंबर है आपके लिए 9 3 by 8 आज से पहले कभी नहीं पढ़ा होगा तो आप कनफ्यूज नहीं होएंगे कि आया कहां से इसका हाफ सपोस कीजिए इतनी थियोरी दिमाग में कई बार काम नहीं करती एक्जाम का प्रेशर होता है हो सकता है कि एक्जाम में आ गया 9 3 by 8 आपने कहा सर चलो ठीक है ये बात तो आपको समझ में आ रही है कि 75 का आदा हुआ इसका आदा इसका आदा और भी आधा कर सकते थे ये बात समझ में आ गई है लेकिन कई बार क्लिक नहीं होता है कई बार क्लिक नहीं होता है तो क्लिक ना हो उस केस में आप इसको ऐसे क करेंगे कि आपने का इसको open किया 9872 और 3 75 by 8% ऐसा लिख सकते हैं further मैंने इसको एक step और आगे बढ़ा दिया कि अभी हमने सीखा था percentage का मतलब upon 100 25 से 3 बार 25 से 4 बार तो देखो same answer आ गया तो अगर आपको ऐसे ना आता हो तो आप ऐसे भी निकाल सकते हो तो both are same मैं आपको यही कहना चाहरा हूं कि रटिये मत आपको exam में मैंने का यह number आ गया आपको नहीं मालूम कि यह 18 3 बाई 4 का अधा है आपको नहीं मालूम तो कोई बात नहीं मुझे भी नहीं मालूम कोई बात नहीं तो मैंने का इसको मैं ऐसा भी तो लिख सकते हैं तो अब अगला topic यह आता है कि अगर कोई fraction याद नहीं है तो उसको निकाला जा सकता है कोई fraction अगर याद नहीं है तो उसको निकाला जा सकता है अब मेरे साथ आप कुछ fractions में मैं बात करता हूँ कुछ fractions जिनको आप निकालोगे मैंने कहा 57 1 by 7% चले बताइए इसकी value क्या होगी आपको भी याद नहीं मुझे भी याद नहीं लाइक कर देना बेटा वीडियो को है न जो repeat लिख रहे है वो इसमें समझ जाएंगे तो इसको क्या लिख सकते है बताईए इसको multiply करो कि 57 को तो 7 से करना है इन्टू 1 upon 7 ऐसा लिख सकता हूँ और percentage 7 सेविन जा 49 साथ पंजे 35 और 4 बहुत अराम अराम से पढ़ा रहा हूँ बहुत जल्दबाजी नहीं है ताकि आपके concept revise हो जिन्नोंने मुझसे plus में पढ़ा हुआ है उनको बहुत मजा आ रहा हुगा यहां सर हम तो पहले से पढ़के आ रहा है तो मजा आ रहा लेकिन revision अच्छा हो रहा है यह देखिए तो value हो गई 4 भाई आपको अगर याद नहीं है मैं कहाँ कोई बात नहीं कोई दिक्कत नहीं है याद नहीं है घबराई है मन कोई बात आ गई अवाज चलो बीच बीच में हो जाता पता नहीं क्या issue आ रहा है तो शैद बीच में चला गया होगा चलो ना ओके ठीक है तो एक बार वीडियो को लाइक फिर से कर दो एक बार कमेंट बता दो ना ओके ठीक है तो मैंने क्या कहाँ आप लोगों से कि इसकी value निकालनी है 16 2 by 3 मुझे याद नहीं है तो 16 3 जा 48 और टू पचास भाई 3 परसेंट है ना भाई 16 को 3 से और 2 जोड दिया फर्दर मैंने का 50 अपॉन 3 परसेंटेज का मतलब अभी सिखाया था यह देखे दो बार तो आप आपके बाद कोई बच्चा यह नहीं पूछना चाहिए सर्फ 1 अपॉन 6 कैसे आया कोई नहीं पूछेगा 1 अपॉन 6 कैसे आया ठीक ऐसी ही यह concept समझा आ गया ना कि कोई भी परसेंटेज है उसको हम convert कर सकते हैं कुछ question के बारे मैं दूँ आपको एक मैंने कहा suppose कीशे आपको convert करना है कोई नंबर ले लेते हैं कोई भी बड़ा नंबर ले लेते हैं 66 2 by 3% जलो जल्दी से बताएंगे इसका answer क्या होगा उसके बाद मैंने कहा अगला question है 14 2 by 7% यह आपको निकाल नहीं आपको याद नहीं है धीरे धीरे हम practice करते चले जाएंगे तो वो याद भी हो जाएंगे अब confuse मत हो ना ठीक है मैंने आपसे पूछा अगला number है अगला number है इतना ही बहुते पहले दो number है तो सेम है 63 जा 18 18 तो कितना हो जाएगा 200 upon 3% further solve किया आ रहा है समझना याद नहीं है तो निकाल सकते है 2 by 3 value होती है इसका मतलब 14 7 जा 98 तो 200 by 7% further solve किया तो एक बार comment section पर बता दीजी कि सर ये method तो clear हो गया आज के बाद दिक्कत नहीं आएगी याद नहीं है तो हम निकाल सकते हैं मैंने फिरस से बोला निकाल सकते हैं अगर या की तैयारी कर वे और railway SSC UPSC कोई भी एक्जाम है वहां help मिलेगी इस चीज की आगे अभी मैं question पूछूंगा आपसे वहां भी help मिलेगी concepts clear है आगे आता है how to calculate percentage quickly ये तो हमने पहले इनका सीका पहले हम थोड़े से बड़े fraction पर बात कर लेते हैं ठीक है largest fraction यहाँ पर भी आ ज fraction है इनको कैसे solve करेंगे छोटे तो हमने सीख लिए बड़े fraction है इतने बड़े fraction है ऐसे लिखो चाहिए इनको कैसे लिखते हैं बड़े-बड़े fraction है 200-300-500 इनको कैसे लिखते हैं समझ आ रहा है अच्छा समझ में आ रहा है सबको अच्छा तो like कौन पड़ोस ही करेगा करो फटाफट से like आओ बड़े fraction बड़े fraction जैसे आपके सामने एक number लिखावाए अब दीखे जितने भी लोग है उनको बहुत मजा रहा है रिवीजन करने में कि हाँ रिवीजन हो रहा है अब दीखे 108.33 है य बड़े fraction है बड़े मतलब break है ना जैसे आप basic fund अपना एक बहुत बड़ा पत्थर है उस बहुत बड़े पत्थर को एक जगे से दूसरी जगे लेके जाना है तो कैसे लेके जाओगे तोड़ोगे उसको सीदी सी बात है तोड़के उसको चार हिस्सों में कर दोगे आसान हो जाना है तो याद रखिए कि जो जितना बड़ा होगा उसको तोड़ना है अब तोड़ने का सेंस गलत मत लेले ना यहां पर कि जो बड़ा fraction होगा घ्यान दीजेगा जो बड़ा fraction होगा उसको break करना है तो 100% और यह 100% हो गया 1 इसकी value होती है 1 by 12 अब कैसे आई अभी पीछे सिखाई थी मैंने तो answer हो जाएगा 13 by 12 ठीक है अभी यह 1 by 12 कहां से आया इसकी value होती है अभी मैंने निकाल के सिखाया था कि 824 और एक 25 by 3% यह रहा हो 4 बार गया वन बाइट ठीक है ऐसी 362.5 तो break करेंगे 300% प्लस 62.5 परसेंट तो 300% अभी ज़स्ट सिखाया था 3 हो जाएगा 62.5 परसेंट 5 by 8 तो आट ती यह 24 और पांच आउस ताट आ रहा है समझ पेटा एक बार हाँ या ना बोल दो फटा फट से और जो पहली बार जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं सब्सक्राइब का इक बटन है अगर मेरी टीम एक बार आप प्लीज बच्चों को बोल देना सब्सक्राइब भी कर ले क्योंकि सब्सक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो आप प्राइस के लिए मैं फिर क्या रहा हूं वां सब्सक्राइब कर ली जेगा सब्सक्राइब कर लिजा हो अंत i ene 21, 2 by 3%, तो 100%, 100%, 91, 2 by 3%, तो 100% होता है 1, तीन इकम तीन, 392, 27, प्लस 2, अपॉन 3%, ये हो गया 1, इसको भी कनवर्ट करेंगे, 275, अपॉन 3, परसेंटेज, एक बटे सो, तो 25 से एक बार, 25 से एक बार, 25 से चार बार, एक 11 अपॉन 12, सॉल किया, 12, 11, 12 और 11, 2 और 1, 3, 23 अपॉन 12, तरीका समझ आ रहा है न, हो सकता है कि आप SSC का मेंस दें, या बैंकिंग का मेंस दें, तो बैंकिंग फिर वफरी होने लग क्या, एक मिनिट, बफरिंग को नहीं हो लिए न, बस ठीक है, चलो, हो तो बता दे न, भाई, बीच बीच में, ठीक है, कुछ दिक्कत परिशाद, हाँ, तो माली जी, आप SSC का एक जाम देने लगें, वहाँ पे कोशन आ गया, 191, 2 बाई 3 परसेंट, अब बच्चा गूम आज के बाद, आज को जूमना है, कि मैं इसकी अगर वैल्यू बूचेगा, तो ब्रेक कर सकते हैं, अच्छा, इसको मैं एक चीज और भी लिख सकते हैं, अगर आपने थोड़ा ध्यान दिया हो, तो, इसको मैं ऐसा भी लिख सकते हैं, 200% माइनस, 8 एक बाई 3%, अब इतना ब फिर तोड़ना मुश्किल होता, तोड़के घड़ाना और मुश्किल काम है, तो यह आप कर सकते हैं, आंसर सेम ही आएगा, दो, माइनस एक बटे बारा, तो बारा दुनी, 24 और एक, 23 बटे बारा, लेकिन इतना सोचना ही सबसे बड़ी बात है, कि यह सोच नहीं पाते हैं, कि माइनस में कितना है, Positives में तो हम सोच पाते हैं, इसको ऐसे लिख सकते, बट, ऍेगेटिफ में यह सोच पाता है, इसलिए जो नेगेटिव वाले बच्चे जो, इन्गों ने ऐसे किया, वो यह हमारे बैष सोच ना, कि ऐसे भी कर सकते थे, बट, क्लिक हमारे दिमाग मे यही करता है, यह सच्छा ही है कमेंट देख लो एक बार है ना, done, हो सकता है कि आप इसको 175% करके भी कर ले कि 175% करके something, ऐसा भी कर सकते हैं आप, 16.66 ऐसा भी कर सकते हैं, कि यह 7 by 4 होता है यह 1 by 6, ऐसा भी कर सकते हैं no issue है ना ऐसा भी कर सकते हैं 7 by 4 और 16.66 आ रहा है चेक कर लेना मुझे exactly idea नहीं है देख लेना आप लोग ठीक है तो ऐसा भी कर सकते है दन बट दरीका जो common है वो यही तरीका common है आईए एक और number है बड़े numbers लिए देखें जल्दी से answer करेंगे सारे बच्चे यह तो हमने करी लिया खैर इस वाले का answer देंगे सबसे उपर वाले का दोनों तो हो गए हमारे यह भी हो गया यह भी हो गया इस वाले का answer देगी जल्दी से फटा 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 हो गया देखिए थीन सो तेरानवे फिर वही कॉंसेट आता है इसको ब्रेक कर सकते हैं कर दो आइंटी परसंट प्लस है नाइंटी त्री परसंट नाइन त्रीन जा ट्वन्टी सेवन तो यह दो सो असी अपान तीन परसंटे जिए रादेकि एकशा मैथड जो कन्फ्यूज ना करें फोर्टीन और फाइफ तो यह हो गया तीन छोदा अपॉन पंद्रा तो पंद्रा थी यहां पैंतालीस और दस पचपन चार फिफ्टी नाइन अपॉन पंद्रा तो काफी लोगों ने किया अब इसको आप ऐसे भी कर सकते थे 400 माइनस सम्धिंग बट माइनस वाला कॉंसेट क्लिक नहीं करता इसलिए मैंने उस पर बात ही नहीं करी तो अब अभी तक हमने क्या सीखा कि परसेंटेज होता क्या है पहले वो सीखा दूसरा हमने यह सीखा कि प परसेंटेज को फ्रेक्शन में कैसे कनवर्ट किया जाता है सीख लिया चाहे वो छोटा फ्रेक्शन हो चाहे वो बड़ा फ्रेक्शन हो यहां तक की थियोरी सबको समझा गई कि फ्रेक्शन में कनवर्ट कैसे करना है वो समझा गई percentage को fraction ठीक है अब जो मैं सिखाने वाला हूँ वो ऐसी चीज है कि जो काफी helpful रहने वाली है बहुत मज़ा आएगा अब जो सिखाने वाला हूँ अब तो आप कहोगे वाउ सर हम तो calculator होगे है how to calculate percentage quickly कि percentage को quickly कैसे calculate करें अब एक सपोस किजे calculator बच्चा उठाएगा type करेंगा answer calculator से answer लेकिन calculator के बिना भी आप calculation को थोड़ा सा जल्दी कर सकते हैं सपोस किजे आपके पास calculator तो नहीं एक्जाम में अब पहला method तो देखो वही है नॉर्मल जो बचपन से सीखते आ रहे हैं यह ऐसे किया और यह ऐसे कर दिया फिर 0 से 0 फिर हमने का 27 साथियों बापने फिर 2 से 22 जा 4 26 जा 25 जा 27 इंटू 26 पांच यह तरीका बच्चों के लिए अच्छा है competition वालों के लिए तरीका बखवास से मत कीजिएगा बेकार method है तो तरीका कौन सा अच्छा है इसे simple method देखिए अब मुझे क्या होता है कि इसको 21 परसेंट है और 640 है पहले इसको बता रहा हूँ तो what we can do इसको मैं break कर सकता हूँ 10 परसेंट 10 परसेंट प्लस 1 परसेंट ब्रेक कर सकता हूँ इसको ऐसे 21 को मैं 10 10 एक करके लिख सकता हूँ हाया ना बूलो और किसका निकालना है of 640 अगला step क्या है पहले यह step समझ आए कि नहीं है 21 को क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ हाया ना बूलो दो step में यह answer है step नहीं है कि बहुत ज्यादा step है आपने का इसको लिखा 10 परसेंट 10 परसेंट 1 10 10 1 तो इसका 10 परसेंट 64 अगला 10 परसेंट 64 और अगला एक परसेंट 6.4 थेखिये इतना खुबसूरत है 10 परसेंट अब इस नंबर इस 64 10 परसेंट अब इस नंबर इस 64 1 परसेंट इस 6.4 तो 64 64 128 और 6 134.4 how's that it's a quickly method कैसा लगा आपको method easy था मेरे साफ से तो काफी easy लगा मुझे इस वाले पर भी 27% of 520 ब्रेक कर सकते अगे 10% 10% 20 प्लस 5% प्लस 2% ऐसा बूल सकते है कि 10 10 5 दो ऐसा हम बोल सकते हैं क्योंकि हमें बहुत जल्दी करना है समझने के लिए concept बहुत अच्छा concept है मैंने क्या का यह बहुत लाजवाब concept है और बजाएगा आपको यह नहीं कह रहा हूं कि बहुत जगा यूज होगा लेकिन हाँ छोटी छोटी calculation को जल्दी करने में मदददार साबित होगा तो 10% इसका 10% 52 यह रहा अगें 10% 52 और जो 5% यह वो इसका आधा है तो इसका आधा 26 हो गया एक परसेंट कितना है 5.2 इसका डबल कर दो तो 10.4 लो सबको जोड़ लो कैसे जोड़ेंगे दो दो चार और छे दस का 0 केरी वन पांच 10 12 13 130 प्लस 10.4 140.4 यह तो एक तरीका हुआ एक और मैथड भी था इसको और ऐसे करने से अच्छा एक तरीका और भी था मेरे पास काफी हमने इसको लेंथी बना दिया लेकिन एक मैथड और था जो काफी इसी था गर आपने fractions पड़े वे अभी जस्ट वो मैथड क्या था वो भी देख लो वो मैथड भी देख लो बहुत प्यारा था इसको ब्रेक कर सकते थे 25 परसेंट प्लस 2 परसेंट बिलकुल आपने सही पकड़ा समझ रहे हो तो इसका 25 परसेंट यानि 1 by 4 तो 1 by 4 हो गया 130 प्लस 2 परसेंट इसका तो 1 परसेंट 5.2 का डबल 10.4 तो कौन स इसी लगा आपको तो आपको यह पता होना लेकिन जरूरी है 25 प्लस 2 आया ना बुलो एक बार थमसब करो बहुत बढ़िया एक और कोश्चन है आप खुद से सुल्व करेंगे 57 परसेंट आफ 520 28 परसेंट आफ 445 जितने कोश्चन पढ़ा रहा हूं इन्ही में से आएगा एक चो कोश्चन आएगा और अपनी प्रोफाइल फोटो लगा ले ना भया जिनकी प्रोफाइल फोटो नहीं है वो प्लीज अपनी प्रोफाइल फोटो लगा ले आपसे मेरा निमेदन है प्लीज कि अपनी प्रोफाइल फोटो अपडेट कर ले क्योंकि आपका नाम हम फो 57 को मैं अपने लिखने का जो मेरा तरीका है वो यह है कि जो 10% आएगा उसको तो 5 से कर देना है प्लस 50 हो गया 5% और प्लस 2% है इस नमबर का तो 10% कितना होता है 52 उसको तो 5 से कर देना है 5% हो गया 26 और 2% हो गया 10.4 अगले स्टेब में आंसर तो 5 दूनी 10 26 260 हो गया और तरीका भी दूसरा बताऊंगा 26 हो गया और 10.4 यह पिल्कुल बेसिक मैथड है 6 6 2 8 और 1 9 यह दिखे एक मैथड तो यह हुआ अब आपको जैसे कि मैंने बताया था कि अगर आपको फ्रेक्शन्स याद है तो काम जल्दी आसान हो जाएगा कैसे देखे यह थोड़ा सा फिलंबा हो जाता है इसको लिख सकता हूं 50% वही वाली बाते फिर 5% और फिर दो परसेंट तो 50% यानि इसका आधा हो गया 206 सीधा-सीधा पांच परसेंट हो गया 26 दो परसेंट दस पॉइंट चाहरी यह जादा ही लगा होगा आपको कमेंट फास्ट तो 260 और 20 280, 286, 296.4 डन इस वाले को क्या लिख सकता हूं अब यह 445 है तो 25 करूँगा तो पॉइंट में फस जाओंगा तो मैं इसको लिखता हूं यह देखो मेरे लिए यह जादा वैस्ट है 30 परसेंट करना इसके लिए ज्यादा आसान है क्योंकि 10 परसेंट इसका कितना हो जाएगा 44.5 इंटू 3 कर लिए 3 पंजे 15 तीन चको 12 और 13 12 और 13 एक परसेंट 40.45 दो परसेंट चार दुनी आठ पॉइंट नब्दे हैं पचास 0 15 में से 9 गया छे 132 में से 8 गया 124 कमेंट सेक्शन और लाइक का बटन दबना चाहिए कि हाँ सर अब ये तो देखो फिर भी मैंने बड़ा नंबर ले लिया बट सम्टाइम्स क्या होता है कुछ ऐसे नंबर साते ये बहुत जगा help मिलेगी आप calculation कर रहे होंगे वहाँ help मिलेगी कि माल दीजे कोई ऐसा नंबर आगया 98% of उधारन दे रहाँ ध्यान से सुनना 480 सपोस करो तो यहाँ पर कितना मददकार साबित हो जाएगा कि आपने कहा भई सीधा सीधा 100% माइनस 2 है तो 100% कितना है पूरा पूरा 480 है ये माइनस इसका 1% 4.8 का डबल 9.6 माइनस कर लो तो आपने जितना भी आपका अंसा आज देखे हर चीज के लिमिटेशन होती है जितनी चीज़े में आपको सिखा रहा हूं यह बहुत जगा काम आएगी यह चीज़े कि 98% multiply करने में आपको बहुत समय लग जाएगा आपने सीधा का 100% माइनस दो 100% वही नंबर है एक परसंट 4.8 का डबल 9.6 तो आपने माइनस किया कि 0.4 हो गया 9.6 मतलब यह कितना 10 हो गया तो अब इसमें से क्या करो 479 479 हो गया 469 470 होगा चाहिए मेरे खाल से हां नहीं 4 470.4 होगा तो मेरा आपको बस यही कहना है कि जितने भी कॉंसेट से बहुत काम के कॉंसेट से बहुत हेल्प मिलेगी लाइक किसी ने पूछ लिया 21% of 84 किसी ने भी पूछ लिया आपसे या 21 छोड़िए 26% आ गया 26% of 84 तो आप डारेक्ली ब्रेक कर सकते हो कि 25% प्लस 1% सीधा और यह हो गया 84 तो 25% इसका 1 by 4 21 एक परसेंट 0.84 देखिए maximum लोगी अपने प्लस में सिखाते हैं मैं आपको free of cost पढ़ा रहा हूँ आप यह समझेए यह free YouTube बैच है तो इसका यह मतलब नहीं है कि मैं आपको कुछ भी पढ़ा रहा हूँ आप किसी से भी percentage पढ़ेंगे सब कुछ यही सीखाएगा जो आप सीख रहे हो तो यह उन लोगों के लिए बिचारे जो बच्चे plus course effort नहीं कर सकते अभी कोरोना टाइम पे मैंने भी देखा यार कि दूसरी बार जब कोविड आया तीसरी बार सोरी तो तीसरी बार में तो औ और धंदी चौपट हो गए तो बिचारों के पास पैसे नहीं हो कहां से effort करेंगे तो उनको मैंने का यार एक स्रीज शुरू करते हैं इस बार है ना और arithmetic को ही मैंने शुरू किया simplification number स्रीज क्वाडरेटिक नहीं शुरू कर रहा हूं सभी वही पढ़ा रहे हैं तो इसलिए how to calculate percentage quickly जैसे अब question आ गया 144 is what percent of 415 डियाई में बहुत यूज होता है ये concept ये concept डियाई में सबसे ज़्यादा इस्तमाल होने वाला concept है percentage एक बच्चा बोल रहा है सर पैसे कब दोगे हाँ बेटा एक काम करता हूं सीधे इनाम पी आ जाता हूं है न पढ़ा हूं ना पहले इन 600 में से धाई हजार लोग अभी watching है तो दो हजार लोग तो वेट कर रहे हैं कब वो 100 नंबर का question है वो कब पैसे वाला question आएगा अरे यार फिर वही बात है पैसे तो एक बहाना है असल माइने में तो आपको selection दिलाना है सभी बता रहा हूं सर ने मुझे ऐसा लगता है कि सरली नोट्स बना रहा है पढ़ रहा है इसी में से एक सवाल पूछूंगा और comment section पे आप जो सबसे ते जवाब देगा उसको हम दे देंगे price तो मेरे को भी क्या लगा कि मैंने 100 रुपे से 90 में दिये आपने मेहनत से कमाए बन तो मेरा पैसे देने का था बच्चों ने का स हमें पैसे देता हमने का ठीक है लेकिन कुछ तरीका दूना मैंने का यह तरीका बैस लगा मुझे चलो सवाल अच्छा है डियाई में बहुत यूस होता है कहीं विचले जाना बहुत होता है तो हम कैसे करते 144 वट परसेंट आफ साड़ी 400 ऐसी करते हैं ऐसी तो करते हैं अच्छा है मैं 32 परसेंट आंसर आभी रहा है कुछ नया सीखते हैं कुछ अलग सीखते हैं अलग यह होता है कि 144 कितना परसेंटे साड़े 400 का अब देखिए मैं जो मेरा जो कहने का तरीका है वो समझना बस ठीक है कि अरुन सर का सोचने का तरीका क्या है अगर 144 को कमपेर कि आ जा रहा है 450 से कि एक नमबर 450 है तो उस 450 में से 144 कितना परतिशत है अब यह बात होता है कि यह इससे कम है तो 100% से आंसर कम होगा यह बात यह है तो हम कैसे करते हैं कि यह जो नमबर होता वो 100% है इस नंबर इस 100% इस 450 यह मैंने आपसे कहा कि जो 100% अगर यह value जो भी होती अगर मालो यह 450 होती तो answer सीधा सीधा 100% यह मेरा method सुने आध्यान से कि मैंने कहा कि 4144 को इससे compare कर रहे हैं कि इसका कितना प्रतीशत है तो मैंने कहा 100% तो 400 ही ठीक है अब मैंने आपसे कहा 10% की value है 45 कितनी value है एक कम हो गया 0 यह lump sum 144 है तो मैंने कहा 3 से गुणा कर लो तो 3 से गुणा करूंगा तो 30% की value हो गई 135 तो 135 से कितना कम है 135 से कितना कम है बता यह 9 कम है तो 135 जो है वो 30% है और 9 जो है वो कितना है देखिए 100% यह हो गया 1% हो गया 4.5 तो 2% हो गया 9 तो basically ये जो है, वो 2% है, तो answer हो गया 30 अर 2, अब आपको बहुत tough लग रहा हुगा, सर ये क्या बता दिया आपने, नहीं समझाया होगा, मुझे मालूम है, ये चीजे नहीं समझाती है, वो ही best लगा होगा, वो काटने वाला को कि बच्पन से वो ही करते आ रहे हैं, तो वो ज अब उधारन के लिए, देखिए, 1236, ये सवाल में अपने मन से बना रहा हूँ कि आपको ऐसा ना लगे कि हाँ, अब देखो, मेरे को calculator नहीं है, मेरे पास, is what percent of 1835, मैंने कुछ भी लिख दिया, 1900 कर दो, अब इसका answer कर पाना बहुत मुश्किल है, अब काट दोगे, अब ब 1236, 1835, इंटू सो, ऐसे करोगे, फर तो निगल गई रात है हमारी, क्यों बही, कैसे करोगे, चलो बनाओ, अगर ऐसे करोगे तो फिर तो होगी हमारा, बंटा धार होगे फिर तो भाई, अगर ऐसे करोगे तो, अब क्या करोगी बताओ, 1236 को डिवाइड किया, 1835 से, मुझे एप्रॉक्स में अंसर चीए, एप्रॉक्स में बताओ कितना अंसर आएगा, ऐसे तो नहीं आएगा, अब मेरी कॉंसेप्स की इंपॉर्टेंस समझ आएगी, जिसको लोगों को मेरी कॉंसेप्स की इंपॉर्टेंस समझ नहीं आ रही थी, अब आएगी, एप्रॉक्स में अ 100% से 100% का कितना है ये question है तो मैंने का भाई साब 10% की value 183.5 इतना समझ आ गया आ गया 183.5 अब ये 1200 सम्थिक है 1236 तो मैंने का इसका कितने गुना करूँ साथ से multiply कर लो तो 70% जो हो गया साथ से किया साथ पंजे 35, साथ तियां 21 और तीन 24, सेवें इट जा 56, 58, साथ इकम 7 और 5 बारा तो आपने का कि 70% जो है वो बारा सो चोरासी है बड़ हमें तो बारा सो चतिस जी है तो answer 70% से कम है यह रहा है समझ कि 1236 is what percent of इतना तो मैंने का जो 100% है वो इतना है सर 10% की जो value है basically वो इतनी है तो मैंने का यह 113 सी है बारा सो तक पहुँचना है तो साथ का table मुझे आदा 127 जा पर 187 जा 126 तो 7 से कर दिया 70% इतना होगे अब कितना जादा है तो 1237 मैंने घटा दिया 14 में से 6 गया 8 7 में से 3 गया 4 तो मैंने का 48 जो है वो जादा है 48 जादा है तो यह 48 percentage में कितना है तो 1% की value 18.35 है तो लंसम यह 48 किसके बराबर है 3% लंसम 3% होगा 3% 57 हो जाएगा 2% करोगे 36 हो जाएगा तो इन दोनों के बीच में तो मैं डारेक एप्रॉक्स में ले लेता हूँ कि 3% कम है तो आंसर जो है या तो वो 67% होगा या 68% होगा इनके बीच में एक आंसर होगा एक्जेक निकालने के लिए तो भाईया फिर calculator उठाओ अब आप देखो मैं इसको अपने phone से आपको दिखाता हूँ calculate करके फोन से दिखाता हूँ 1,2,3,6, divide यह देखे तो आंसर आ रहा है 6.35 है ना तो आंसर मैंने क्या कहा कि अब इतनी बड़ी calculation के लिए ये method कैसा लगा आपको बताओ भई कैसा लगा method method ही पूछ रहा हूँ ठीक एक question और दूँ एक question और सीख जाओगे एक question बड़ा number देखता हूँ 138 अब यह चोटे number इसलिए आपको असान लग रहा हूगा जैसे चोटा number है तो इसमें तो बहुत असान लगेगा अब देखे चोटा number है 138 वट परसेंट ऑफ 406 तर छोटे number के लिए तो बहुत असान है तो डारेक्टली गया 100% 10% 47.6 तो यह कितनी बार जाएगा बताओ लमसम तीन बार कर लो 30% 3618 3721 22 12 142 बट 138 से माइनस कर लो 30% से आंसर कम होगा कितना कम होगा 12 में से 8 गया 4 चार के आसपास कम है तो चार कितना हो जाएगा बताओ कि आपने का एक परसेंट की वैल्यू है चार एक परसेंट चार ही इलमसम तो एक परसेंट कम हो जाएगा तो आंसर होगे 29 परसेंट तो यह ना अप्रॉक्सिमेशन जो डियाई में बनते हैं वहाँ हेल्फुल होता है कोई दिक्कत हाया ना बुलो अरे बोलो यार फटाफट से बोलो आप क्याल्कुलेटर से करके देखो कि यूविल केंट था सेम अंसर बताओ फटाफट से कमेंड फास्ट बढ़िया लागा मजा आ गया तो काफी सारे लोगों ने अंसर किया एक और कोशन है जल्दी साहिए जल्दी से बिना पेंट पेपर के आपने के नॉर्मल कोशन है आपने का कि भई टेन परसेंट की वैल्यू जो है वो साड़े चार सो तो दस परसेंट की वैल्यू कितनी है पैतालीस है ठीक है तो आपको 126 पहुचना है तो लंसम तीन से कल लो चाहेता है अगें 30 परसेंट 135 लेकिन 126 है कितना कमें नौ कमें तो नौ कितना हो जाएगा दो परसेंट दो परसेंट माइनस कलो आंसर हो गया 28 परसेंट अब एक बड़ा नंबर दीता हूं एक बड़ा नंबर दद छोटे nella बर तो आप चूटकियो में कर रहे हो एक बड़ा नंबर देता हूं यह कॉंसेट बहुत प्यारा कॉंसेट्ट से एक बहुत बड़ा नंबर देता हूं 1-2 1-2 हुँख चुग है लो चलो एप्रॉक्स में अंसर चीए मुझे तब क्याल्कुलिटर से मत करना प्लीज पहले मैठड से करना फिर आप क्याल्कुलिटर का इस्तमाल करना हो गया है कि एक कराएं पांसो रुपे कैसे मिलें गया लेव बर्दा है पांसो रुपे दूंगा चिंता मत करें क्या करेंगे भाई मेरे वही बात है कि देखो 100 परसेंट जो नीचे वाला है वह 1428 है नीचे वाला तो उपर वाला कितना हो जाएगा मैं को पता नहीं है 10 परसेंट भाई 142.8 अब यह 800 तक पहुँचना है तो कैसे करेंगे 143 जा 3 गुरा नहीं है 144 जा 56 14 5 जा 70 14 6 जा 84 तो लम से 6 से और कितना कम पड़ रहा है 876 में से कर मैं देखो 20 और चीए तो 60 परसेंट तो होगा प्लस 20 और चीए तो देखो एक परसेंट की वैल्यू कितनी है 14.28 तो 20 जो होगा वो लम सम 5% यार 0.5% मान लो तो 0.5% और जोड़ लो तो answer हो गया 61.5% अब मैं अपने calculator को उठा लेता हूँ फोन को आप 62 भी बोल सकते हो ग्यार 61, 62 के बीच में 876 divide 1428 ये देखिए again मेरा calculator मुझे बोल रहा है 61.34 तो भाई साब जब मैं DI में कर रहा होंगा तो 61.5 के नजदिक तो मुझे यही दिखाई है ना हलाकि वो येने क्या का वो 1% की value 14 थी तो 0.5% मैंने का 20 0.5 से कम होगा 1.4 मान लो 1.3 बात तो एक आसपास ही थो है ना तो ये method अच्छा लगा तो एक बार like कर दें सब लो comment कर दें है ना 61% के असपास answer हो गया तो इतने close option कोई नहीं बदा सकता examiner को भी उठा ले ना वो भी इतना close नहीं करा पाएगा ठीक इतना बड़ा नंबर आप देख सकते हैं मैंने चुटकियों में solve किया है यह ट्रिक बहुत प्यारी ट्रिक है सर मैं आपको बता रहा हूं जो यह free में पढ़ा रहा हूं इसका यह मतलब नहीं कुछ भी पढ़ा रहा हूं आप मेरे session continue देखना बस रोज आना साड़े नौब बज़े नोट्स बनाना देखो और फिर आप competition आप one day exam कोई भी देना तो आपको benefit मिलेगा चलिए अगला चलते larger fraction आगे आता है percentage is interchangeable इसका line का मतलब है जो percentage है वो interchangeable interchangeable का मतलब कि अगर आपने कहा a percent of b उसी को आप ऐसे भी लिख सकते हो उधारन के लिए 25% of 84 जो होता है उसकी same value 84% of 25 भी बोल सकते हैं तो percentage जो है वो interchangeable है interchangeable का मतलब कि percentage के sign को interchange किया जा सकता है कि 25% 84 सेम answer आएगा 21 यहां से भी करोगे answer will 21 तो यह interchangeable है कि percentage के sign को अपने हिसाब से खिसका सकते है according to need क्यूं करते हैं ऐसा इस तरह के सवालों के लिए sorry यह percentage नहीं है जैसे यह question है यह percentage नहीं है अब जैसे question क्या है कि 512 of 62.5% ऐसे आ गया तो नॉर्मल है सुरी उल्टा हो गया percentage यहां नहीं होना था यहां percentage नहीं है सुरी ठीक है तो question हमारे पास यह है कि पानसो बारा परसेंट ऑफ 62.5 अब हम क्या करेंगे पानसो बारा परसेंट अब पानसो बारा परसेंट जोड़ना मुझे बता है तो मैंने का भई percentage तू उधर चला जा तेरी जरूत नहीं है मुझे तो यह पानसो बारा हो गया और यह हो गया 62.5 परसेंट क्योंकि इंट्र और 64 का पांच गुना तीनसो डन ठीक है सिजा केरी मुझे भी क्लास में घुसाओ मुझे भी पढ़ना है क्लास मुझे भी अटेंड करनी परसेंटेज की पहली क्लास बोला मिस नी होनी चाहिए और आप मिस कर रहे हो देखो डन तो इंटर चेंजी बले इंटर चेंज कर सकत अगला कोश्चन है कि 72 परसेंट ओफ इस नंबर और यह हमने भी सीखाता याद करो तो 72 ऑफ 91 टू बाई 3 परसेंट लिख सकते हैं और यह भी सीखाता हम लोगों ने मैंने का था ने एकजाम में आ सकता है आगे है अलो अब क्या करेंगे 72 याद नहीं है मुझे कोई बात न तीन इकम तीन 275 परसेंटेज है तो 25 इकम 25 इकम 25 इकम 25 से चार चारतियां 12 से चे 116 चारतियां बारा से च्छे एलेवन सिख्जा 66 करो अगर तीन हजार लाइक हो जाएंगे अभी सेशन को तो फिर सवाल लग दूँगा ऐसा नहीं है मैंने वहीं का है जो प्राइज का कॉंसेप्ट है यह कॉंसेप्ट यह है कि आप पढ़ें यार और जो पैसे आपको मिले उससे ऐसे नहीं कि तुम ड्रीम 11 की टीम बनाओ उससे test series खरीदो मेरी किताब खरीदो ब्रहमास्र बुक के लिए पैसे नहीं होते लोग बुलते हैं तो मैंने का ठीक है आप मुझसे पैसे लेलो selection लेलो बस खटम selection हो जाए तो एक मिलने जरूर आना बस और जहां मैं कहीं दिखाऊं दू मिल लेना चलो एक और percentage interchangeable होता है तो साड़े 17% of 84 जरोती नहीं है 17 दुनी 34 और 1 35 बाई दो परसेंटेज कर लेंगे solve answer आजाएगा चलो next concept यह वाला भी सेम ऐसी है 32% of 2500 साड़े 12% of this आंसर निकाले फटापट से percentage interchangeable है मैंने कहा percentage गया value भी interchangeable है एक केरा voice कम आ रही है एक मिनिट में voice देख लेता हूं रुक जाओ यार आज मेरा headache भी बहुत ज़्यादा हो रहा था एक मिनट रुक आवाज तो यह ठीक हा रही है भाई तुम लोगों के लिए चलो एक केरा सब calculator से बना देंगे है फिर वही वाली बात है एक line मैंने पड़ी थी कि नकल के लिए भी अकलची होती है अब यह line में क्यों ऐसे कह रहा हूं अभी कुछ दिन पहले एक मैंने नियूस पेपर में पड़ा चार चोर एक बैंक में चोरी करने गए और एक ATM मशीन होती है और एक होती है एक फिक पासबुक एंटी की मशीन आपने देखी होगी तो चेक एक होती है ATM मशीन जहांसे पैसे निकल ते एक चेक बुक कि छो प्रिंट करती है उसकी वे एक मशीन होती है वह ना लाया कितने ना लाया है और थे कि वो ATM की मशीन को ना लेके वो पास्वुक की मशीन लेके घर चले गए, और उसे तोड़ने लगे, ठाथ पैसे काएं इसके अंदर, इसलिए नकल के लिए अकल जीए होती है, इतनी अकल नहीं थे कि ATM मशीन अलग होती है, पास्वुक मशीन अलग होती है, एक जैसे लग दे तिस दोनों में से confused हो गए ATM मशीन को छोड़के पास वो मशीन ले गए ला यह सच वाक्य है गलत नहीं है आओ percentage interchangeable इसका 0 इदर फेक दो साड़े बारा परसेंट ठीक है साड़े बारा में क्या करो इसको 0 इदर फेक दो 125 हो जाएगा कुछ भी आप कर सकते हो आपके interchangeable है तो 320 25 परसेंट 125 4 से 80 165 जा 80 तो answer 160 आरा है मेरा तो भाई नन सवाल ही से आने वाले है ठीक है यह हो गया यह वाला कोशन में नॉर्मल है यह वाला कोशन भी आप कर लोगे interchangeable 62.5 चेंज कर लोगे डन कोई बड़ा काम नहीं है अब आता है tricky concept last concept है आज का tricky concept tricky concepts क्या होता है यहां तक का समझ में आ रहा है ठीक है यहां तक का समझ में आ रहा है जब को ठीक है एक आता है last concept है हमारा फिर session को end कर देंगे फिर हम लोग अपने price पे आने वाले last question है tricky concept tricky concept का मतलब होता है कि जो भी fractions होते हैं मतलब एक fraction कहना क्या चाहता है पहले तो ये भी समझते हैं अभी तो हमने percentage को fraction में convert करना सीखा हमने कहा कि 16 सही 2 बटे 3% का मतलब होता है 1 बटे 6 ये हमने सीखा है लेकिन इसका मतलब क्या है यार मतलब क्या है इसका इसका मतलब समझते है इसका मतलब ये है कि मेरे दोस्त अगर आपने कहा 16 2 by 3% जो आप लिख रहे हो 1 by 6 तो ये कोई number है 6 कि 6 एक कोई number है उस 6 का 16 2 by 3% जो होगा वो 1 होगा ये एक number है इसका मतलब ये है ठीक है धीरज कुमार सिंग प्रॉबलम इस वीडियो को देखने के बाद नहीं होगी मैं इतना शौर कर रहा हूँ तो 6 एक number है उसका 16 2 by 3% एक है या ऐसा भी कह सकते है किसी number को इतना percent बढ़ा दिया तो वो number अगर 6 है तो 6 में से उसको एक बढ़ा दिया वो 7 हो गया ये आपको representation समझा रही है कि 6 एक number है original को या कुछ भी को उसका 16 2 by 3 एक है अब एक बढ़ा दिया तो 7 हो गया एक घटा दिया तो 6 से 5 हो गया अब इस पर सवाल कैसे बनते हैं या पहले इसको और ट्री की समझाता हूँ मैंने कहा 66 2 by 3 परसेंट कहीं पर लिखावा है तो इसका मतलब है 2 by 3 तो हमने ये कहा कि 66 2 by 3 परसेंट इंक्रीमेंट इंक्रीजड तो इसका मतलब ये है कि original अगर नंबर original नंबर अगर 3 है तो उस 3 में आपने उपर वाला नंबर दो बढ़ा दिया तो added कितना किया दो किया तो आपने का जो new नंबर हो जाएगा that will be 5 ये आया समझ में concept ये समझ आ गया फिर वही चीज़े अब इस पर सवाल कैसा बनता है एक सवाल है जो आप काफी exam में आ जाता है ये सवाल आपने SSC railway UPSC में भी देखा हुआ बैंक में भी आता है ऐसा नहीं है एक नंबर है जिसको बढ़ा दिया गया इतना परसेंग तो वो नंबर इतना हो गया 3430 अब वो नंबर कितना है UTC में graduation complete होना चाहिए हाजी विल्कुल वैश्नवी complete होना चाहिए अगर complete नहीं है तो आप फिर जो है MTS का भर सकते हो बस ही last concept है इसके बाद फिर हम लोग price money पे आ रहे हैं और सबने subscribe कर लें चैनल को ठीक है दिखिए आपने क्या का 16 2 by 3% इसका मतलब होता है फिर से 1 by 6 तो original कोई नंबर अगर है वो 6 है original छे में एक बढ़ा दिया तो new number कितना हो गया साथ हो गया और new number आपको दे रखाए इंक्रीज किया है तो एक बराबर कितना हो जाएगा 7 4 जा 28, 7 9 जा 63, 490 एक की value इतनी आ गई तो भाई 6 की value कितनी हो जाएगी 6 हो जाएगा 490 आपने का 6 0 6 9 जा 54, 6 चको 24 और 5 तो किसी भी fraction का मतलब ही यही है कि fraction जैसे हम बोलते हैं कि जो नीचे है वो base value है नीचे जो है वो base value है कि यदि वो संख्या आपकी 6 आपने कहा तो उसको आपने एक बढ़ा के 7 बना दिया 7 representation किसको कर रहा है इसको कर रहा है एक किसको कर रहा है इसको कर रहा है तो 6 किसको करेगा इंटू 6 करेगा ठीक है अप्शन को मारो गोली अप्शन को मारो गोली नेक्स्ट अगला question एक number जब को decrease कर दिया इतना तो इतना होगी है number बताईए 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 42 बाई 7% 42 बाई 7 परसेंट का मतलब 1 बाई 7 तो आमने क्या का original अगर कोई number 7 है तो 7 में एक decrease कर दे रहे है तो निव नंबर हो गया 6 6 रिपरसेंट कर रहा है 1266 को एक रिपरसेंट कर रहा है 211 को 7 किसको रिपरसेंट करेगा 211 इंटो 7 77 साथ दूनी 14 I hope कि यहां तक कि चलो Are you ready? चलिए ठीक है कोई बात नी बफर हो गया तो चलिए Now we are ready तो मेरी टीम जो यहां पर देख रही है मैं उनसे कहूंगा वो लोग भी रेडी हो जाए चलिए स्टार्ट हो गए तो 5 questions for price money अब आपके सामने आने वाले एक बार 25 बच्चे जो देख रहे थे विचारे वो इंतजार कर रहे थे एक अब सवाल आए लेकिन फाइनली अब आपके पास question आ चुके हैं इन ही मैंसे 5 questions आएंगे answers आपको जो है मेरी टीम आपको answers भी बता देगी कि रूजार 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 पता नहीं क्या हो रहा है इन तो नेट के बहुता इश्यू आ रहा है वच्छे आई डूट मैंसा क्यों हो रहा है मुझे खुब नहीं बता पताने है क्या हो यह जहां सब्सक्राइब करता हूं कि अचानक से अब सब से रिजाएगा चल यह बार देख लेते हैं अब मेरे साब से सब से यह चलो आप ही का फाइदा हो गया कि कुछ लोग चले गए है स्टार्ट करें क्या करें देखो लास्ट मैंसा होता अक्सर है ला इतने सारी लोग मतलब सब की नजल लगी है इस पांज लोग की नोट के तो वो नजल लग गई और वो बस क्या विद्ध में सब लोग रेडी है इक वर में सब लोग कर लेता हूं सब लोग के आने का फिर स्टाप लेगा दो-ती मिनट चीए मुझे में सॉल्वनी करों कोश्टन सापके लिए बस क्या है सौल बी की जाएगे ठीक है एक दो तीन नहीं काफी लोग इसको देख रहे हैं तो पहला कोश्टन आपके सामने लखूंगा ठीक है तो पहला कोश्टन दूसरा कोश्टन तीसरा कोश्टा पांच वर पांच कोश्टन आएंगे हर कोश्टन के लिए में एक मिनट का टाइम दोंगा एक मिनट के अंदर ही आपको एक से दो मिनट मैकिसिमम टाइम खेuchar मिनट में आपको करना होगा तो सटाट्ट करें ऑर एड़ी ठीक है वोइस नहीं आ रही है क्या अब कौन के रहा वोइस नहीं आ रही है भाई एक नट वोई चेक कर लेता हूँ आ तो लिए वाज या तुम्हें आवाज सुननी की कॉश्चन देखना है चलो आ रही है चलो स्टार्ट करें काफी कम लोग होए चलो पहला कोश्चन आपके साहरे तो टिम में सब लोग रेडि हो जाए ठीक है विखाया किसी देरी के भाई तो सब लोग रेडि हो जाए पर पर स्क्रीन रोपर यह रहा तो रूल से एक बार देख लो भाई ताजिक क्यों कि एक ही बच्चा प्राइज रही थे तो कोशिच एगी कि मैं सब के रूर्स रखें तो मैं आपको रूर्स बतायाता हूं रूल बेसिकली कुछ यह है कि सेशन विल रख और यूट्यूब प्लैटफॉर्म यूट्यूब पर आपको विलेगा और बेसिकली में मोटा मोटा वालता हूं कि आप तो क्या है कि फॉर पार्टी सिपेशन आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा पहला काम दूसरा काम जो विनन होगा हर कोस्ट्रेशन का अलंग होगा जैसे 5 कोश्ण को थो पांच अलंग अलंग विनन होंगे ऐसा पहला गोशन आपकी स्क्रीन के ओपर यह रहा समय शुरू होता है चलिए मैं साइड हो गए रहा हो ताकि आपके बीच मेना हूँ यह बने पर यह रहा हो दो कि अईड़स रहा होच हो है कि कौन देखते हैं कि आंसर नीनी आया को वाव सब्सक्राइब सबस्छ रहे हो पार सब्सक्राइब जो चलो भाई तो आंसर बाए किसमे किसमे आंसर दिया है वो तो कमें सक्षिन ही बताएगा बट काफी मज़ा रहा इंट्रस्टिंग रहा काफी लोगों ने आंसर किया है वर ठीक है तो बहुत बड़े है बहुत बड़े है मैं आपको नाम जो है मेरी टीम जो है वो कमेंट सेक्शन भी नाल देगी कि तर बिनर आप फस्ट कोई रहा तो मैं रिक्वेस्ट करों वैसे आ तो जिसका भी नाम विनर का नाम जो लिया जाए उससे भी मेरी रिक्वेस्ट होगी भाई वो थैंक्यू करके बता दे थाकि हमें भी जैनियूर्टी लगे यहां पर पहला कुश्चन आंसर 132 था मैंने बताया था इसको प्रेक कर देगे 100% 37 1.2% कॉंसेट सिखाया था मिना अब मैं इसमें अब वर्च्वल दुनिया इत्या कर सकते हैं चलो आजब दूसरा कोईश्चन आपके सामने यह रहा है यह जब आए या कुछ लेकर बैठा है या कुछ लेकर बैठा उसके साथ में क्या कर सकता है और लोग भाई को लेकर बैठा पहन को लेकर बैठा इसका बिरांसर अब आद आदो बटा उटसे दूभी तो उस केस पर कुछ नहीं कर सकते है विए सॉलिशन भी है चलो कॉश्चन आ चुका इसका अंसर्स भी आ रहे है जलती से कमेंट सेक्शन पे बहसेर से कंथे कमेंट की रफ्तार बिरिशन पेस्ड आ है जा है कि बहुत सरी बहुत सरी यह मतलब बढ़िया है कि मतलब मज़ा आ रहा है तो मुझे इस तरीके का हो रहे तो इस आंसर बसी कली क्या है कि आजब को तो अगर मैं इस आंसर देखू तो हो है कि 451.8 लेश का सरी जवाब है 451.8 आप क्यालब्लेशन में आपको सिखाई थी कैसे करना है यह बाली भी सिखाई थी वह बाली भी सिखाई थी कि 50 और 55 तो करके तो हो सकते 40-3 करके तो हो सकते इसको लिए सकते 40%-3% 40%-4 दुनिया चारच को 16 और माइनस 3 परसें ओर तो यह नहीं दर निवल जाएगा इसको लिख सकते हैं 50% 265% 26 और एक परसेंट 5.2 कटबल 10.4 जोड दिया फिर जोड दिया 6.6,296.4 यह हो गया प्लस यहां से जो value आए भी वो इसके साथ जोड़े रांसर ए चलिये तो कैसा लगा कुछ अलग कुछ नहीं है तो दीन वे डेसाइड की सेक्ड कुश्चन में कौन विनर रहा है दर राइन सर इस इसरा सवर पर चले और अगर मांगीजे कि कई बार ऐसा मुपता कुछ क्लैस हो जाए मांगीजे ऐसा भी हो सकता देखो यह वर्चुल दुनिया है है ना हो सकता है कि हमने आपका नाम देवी से पढ़ाओ कुछ पर ऐसा हो सकता है कि उपर नीचे हो जाए तो उसमें आप समझदार बनना ठीक है यह मत करना किसर मैंने दिया था वो दिया था नेक्स अग्ला कुछ चिंता मत करो कुछ ऐसे कोश्चन दिसमें आपको क्योंट की जरूत भी प कोई बात नियां देखो मकसद मैंने आपको फिर बोलाए कि इस चीज का मकसद सिर्फ और से भी यह नहीं है इस चीज का मकसद है आपको मुझे सिखाने जिसे मैंने ये वाला कॉंसेक्ट आपको सिखा मैंने उसी पे सवाल पूश लिया कि 144 इस वाट परसेंट आप और कोशन दिया है चली आंसर अना शिरू हो चुका है राइल आंसर अफ दिस कोशन इस 192 कैसे क्या था 144 कितना परसेंट ते 750 हम बताया भी था मैंने तो इसको तो कर सकते हैं इसमें कुछ दिमाग लगाने यह लोग नहीं थी कि इल्टू 100 कर लेते तो जीरो से जीरो पांच से दो बार पांच से कितना फाइट से टू पार फिफ्टीं बार ऐसे कर लो या तर सीज़सीदा मैचट था लेखो कि भाई 10 परसेंट की वैल्यू 75 हमको पूंच इसमें बार फंसब करो नावर से काफी लोगों ने अंसर किया भी है तो इसका अंसर में बदाया हम कि सही अंसर क्या है दा सर अप्धिस कोश्चन इस एक मेंट एक मेंट है नाइन्टीं कॉइंट उ जिए तो काफी लोगों ने अंसर दिया है नाइंटीन पॉइंट टू इसका सही आंसर जितने लोगों ने भी दिया है ठीक है अभी बढ़िया बहुर बढ़े आई यह देखिए अभी पढ़ाया का गोई पुष्टन ने दिया और बनाइए सब के नाव हम लोग शेयर कर देगी को कमेंटी पोस्ट पर टीम नोट कर लिए ठीक है डोड़ी मैंने क्या कर देगो जो आज जीत किया वो कल ने जीत पाएगा आप क्यों परिशान हो रहे हो आप जो प्राइबिटा उसमें से कोश्चन है कल थेरोटीकल पार आ आज क्या होगा है को कि पूंडर फॉर आज एक चोन आपका कर दुदो कुड़व तो तींची चे खागाड़ा है तो इंटरनेट ने भी आज साथ नहीं दिया ठीक है तो दा राइन अंसर बिसकोशन इस सेवें फिफ्टी नाइब और आखरी सवाल थोड़ा लेंथी में दिया है थाकि इसमें हर बच्चा जिस बच्चे को लगता है कि सवाप तक मेरे एक वी सही नहीं हुए आखरी सवाल ज जलती से कोई बच्चा आज जीते हैं हमने एक नियम और रठा है कि जो आज पांच बच्चे जीत गये वो कल नी जीते हैं जो आज पांच जीत गया वो कल नी जीतेगा आप यह नियुद आपका आज नंबर नहीं आए तो कल आजाए मकसब मेरा बेसिकल है यह सब को आज प्राइज वाने कल नहीं होंगे तो यह एक अपनी सोच है तो आप शिंता मत करें चलो नेक्स लास कोशन इसमें उम्मीर है आप लोगों से मुझे क्योंकि ये कोशन थोड़ा सा लेंथी है चलिए थोड़ा सा ये कोशन लेंथी और ये आरवी प्योंड दोज़ागे किस अजय को यूट्व पर नाम चेंज करने के बाद उसका अपने करेंगी डोल परी वैसे इसे बना मिजना है कि उसको वैलिफिकेशन करें जाए अधार अधार सब्सेक करेंगी डोल परी जैसे मांगो आज कोई बच्चा है उसका नाम में इसे एक बच्चा था सबसे पर अधार काड़ पर होना चीए अशीवी है ना ऐसे तो कोई कुछ भी ना मिलतेगा कोई लिखतेगा रज्री कान्त तो यह ही ध्यान रखना है जिन बच्चों को प्राइस मिल रहा है आपना अरिजनल लेंग होना चीए हम वेरिफाई करेंगे आपसे ऐसे तो कल आब रख्या अधार को मेरा नाम बाहु बली है ऐसे फिर फेकनेस बढ़ जाएगा लोगा ट्रस्ट खतम हो जाएगा मक्सब निदा जो इंटेंशन है हमारी वो खराप जाएगी फिल लोगों की साथ मैं फिल आपनी तो कुछ लोग सिस्टी कर रहे है कुछ लोग से जलूरी है आजी पर है मेरी कितना परसंट मेर्डेन एक्स जैड पेसिकली एक से जादा है एक्स और वाई आगया जैंड और एक्स अगर छे हैं तो जैड़ आपका साथी तो मितला भुआ अक्सू π्रेशन आगया एक्स जैड़ एक्स DIRECTOR कितना accidentally साथ को बाढ़िया अब Qशन को पढ़िये पूछ रहा है, 30% of y, 30% of y मतलब बता है 1.5, ये 1.5 कितना % है, इतना y object, इसका 2 by 7 यानिकी 2, इन 200, 0.80, 20 से 5 बार, 75% is the right answer, तो 60 वाले गलत है, तो टीम जेनों ने 75 answer गिया हुआ, और they all are right, ये theory वाला question अच्छा लगा आपको आज, ठीक है, तो आज जो 5 लोग हमारे साथ जीते, congratulations, भाई, मोहित कुमार अपने पांचले question में सबसे तही जवाब दिया, तो जितने भी लोग हैं, कि आज गई कोई नी जीत पाया, कोई बात नी, कल फिर मोखा है, आज जो लोग जीते हैं, वो कल भी जीत पाएंगे, जो कल खेलेंगे, वो किसी और नाम से खेलें, भाई, verification में आपको वो चीज दिखानी पड़ेगी, ठीक है, ऐसा मत करना, पाप अगर नाम से खेल ले लग जाओ, यह सब पाम मत करना, चेल को ठाइब की, आप इसुलेंट बन गई खेलें, मेरा मकसद यहां पर कोई, यह नहीं कि हाँ, कोई गेंशो चल रहा है, मकसद यह है, जो गरीब बच्चे हैं, जिनको सो पचास उन पे, प्रेसरीज के आगे लेके जाएंगे, आगे कुश्चन करेंगे, फिर लास्ट में पांच सवाल, तो डेली चलेगा यह सेशन, मजा आएगा आप लोगों को, डेली आप सेशन देखिए, आपने फ्रेंड सर्कल को बताइए, कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं, जिनको रगता है कि थर्ड कुश आपके इन दर अलेंट है तो, ठीके, चलिए, तो कॉंग्रेचुलेशन दू आपको बता देगी, आपको कैसे कैसे क्या है, ठीके, चलो, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, इसी के साथ सेशन को करते हैं, समाब, गुड नाइट, थैंक यू सो मज, तो सब के न आपको बता देंगे टीम, अगर नहीं बता चलेगा, तो कल हमें इमेज के साथ कम्यूनिटी पोस्ट भी लगा देंगे, फर्स, सेटिंग, थैंक यू सो मज, काफी बचाया, मुझे बहुत अच्छा लगा, पहले मेरे लिए काफी चलेंजिंग था, बीच में हमारे में ने क्या बता हूं, कोई बात नहीं, थैंक यू सो मच, काफी लोगों को हेल्प करने जा रहे हैं, तीन से चार मेंगे में, पच्छिस से तीन हजार लोगों तो हम लोग हेल्प करने वाले पस तरहीं, करने जाँ, बीच करने शोगों दोगों, काफी बाता हैं,